इस कारिक्रम का मकसद महात्मा गांधी की हत्या और हत्यारों से जुड़ी मानसिक्ता को दर्शाना है ABP News महात्मा गांधी के हत्यारों की सोच का किसी भी रूप में समर्थन नहीं करता है कारिक्रम पूरी तरह से तथ्यों पर आधारित है और कुछ घटनाओं को बेहतर तरीके से समझाने के लिए नाट्य रूपान्तरन का इस्तेमाल किया गया है भया पूजा के देरी हो रही है पापू को जाने देने 20 जन्वरी 1948 पिर्ड़ा भवन दिल्ली महत्मा गांधी की हत्या हत्यारे का नाम नाथुराम विनायक कोट सी गोर्ड़से की बंदूक से उस शाम निकली गोलियों से दिल्ली के बिल्ला हाउस में वक्त मानो ठहर सा गया इतिहास के पन्नों में एक अध्याय खत्म हो गया लगबक छे महीने पहले आजाद हुए भारत ने अपना महात्मा खो दिया गांधी नहीं रहे अहिंसा के पुजारी का हिंसक अंध हो गया और अंध करने वाले ने कहा कि देश जिस गांधी को राष्ठ पिता कहता है वो उसे देश के बटवारे का दोशी मानता है इसी लिए उसने गांधी को मार डाला आखर कौन था नाथुराम गोट से खंटों मूर्थी के सामने बैठे रहना ध्यान लगाना एक बच्चे के लिए ये सब सामाने नहीं था लेकिन राम चंदर का बच्चपन ऐसा ही था 1910 में जन्मा राम चंदर अपने माबाप का पहला लड़का था जिसकी मृत्यू नहीं हुई उसके पहले परिवार के तीन लड़कों की बच्चपन में ही मौत हो गई थी तब उसके माता पिता ने अपने इस लड़के को लड़की की तरह पालने का फैसला किया उनका मानना था कि ऐसा करने से उनके परिवार के लड़कों पर अगर कोई संकट होगा तो वो खत्म हो जाएगा जब नधरामगोड से का जन्दम होने वाला था तब उनकी माने मंगत मांगी थी परमादमा के सामने प्रभो अगर ये लड़का है अगर होगा अगर ये जिन्दा रहेगा तो मैं उसका नाक में छेद दू देंगी और उसके अनुसार जीवित रहे इसलिए उनके नाक में छेद दिया गया बस इतना ही था पहले उनका नाम था राम चंडरा जब नाक में छेद दिया तब उनको नाथुराम के बाद उसके तीन भाई और हुए लेकिन नाथुराम उन सबसे अलग था शायद इसकी वजह थी उसका बच्पन तुशार गांधी के मताबिक बच्पन के हालात नहीं नाथुराम के अंदर इतना आक्रोश भढ़ दिया था जिसका असर बड़े होने तक बना रहा जवान हुए तब भी उनको इश्यूज थे एंगर के इश्यूज थे वो सोशल स्किल्ज नहीं थी और रतों से घ्रिणा थी उनको वो अलाइदा रहते थे तो बच्पन के जो हालात हुए थे उनी के कारण आगे उनके उपर यह असर होना बहुत सभाविक था वही जाने माने समाच शास्त्री और मनों विशलेशक आशीश नंदी का मानना है कि नाथुराम गोटसे के हद्यारा बनने की एक वज़े वो माहौल भी था जिसमें वो पला बढ़ा नाथुराम ने अपने पढ़ाई लिखाई पोणे में रहकर की हाला कि स्कूल की पढ़ाई से ज्यादा नाथुराम का मन पौरानिक कथाओं धर्म गरंथों और इत्यास की बढ़ाई में लगता था अंग्रेजी में फेल होने की वज़े से मुमेट्रिक पास नहीं कर पाया इसके बाद कुछ समय के लिए उसने बढ़ाई का काम सीखा लेकिन तब ही उसके पिता का ट्रांसफर रतनागिरी में हो गया यही वो जगा थी जहां से नाथुराम के जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने वाला था उनी दिनों सावरकर को आन्नामान से रिहा करके रतनागिरी में शेत्र कारावास किया गया था उस शेत्र में पाबंध वो रह रहे थे अच्छा मौका नतराम जी को मिला कि वे सावरकर जी का दर्शन कर पाए रहे चोटी थी आयो 17 साल के आयो फिर सावरकर जी कि यहां जाते थे प्रनाम करते थे और केते थे मैं कुछ मद्द करूँ क्या तो सवरकर क 20 को लिखने के लिए किसी यवा यवक के आवश्चक्त थी तो नतराम जी जाते थे जो सावरकर जी कहते थे वो लिख कर रहते थे विनायक दामदर सावरकर ने ब्रिटन में रहकर कानून की पढ़ाई की थी लेकिन इसी दौरान उन पर ब्रिटिश सत्ता के खलाफ साज़श रचने का आरोप लगा जिसके लिए अंग्रेजों ने उन्हें काले पानी की सजा दी यानि 50 साल के लिए पोर्ट ब्लेर की सेलिलर जेल में रहने की सजा वह रहकर सावरकर ने हिंदू धर्म और दर्शन पर काफी कुछ लिखा हिंदूत्व शब्द को एक विचार धरा के तौर बढ़ावा देने वाले सावरकर ही थे कई साल तक जेल में रहने के बाद अंग्रेजों ने उन्हें इस वादे पर छोड़ा कि वो राजनीतिक गतिविदियों में शामिल नहीं होंगे और रत्नागिरी की सीमाओं में रहेगे रत्नागिरी में ही उनीस सो इनतीज में पहली बार सावरकर और नाथुराम घोटसे की मलाकात हो हिंदुत्व पर सावरकर के विचारों से प्रभावित होकर नाथुराम ने उन्हें अपना गुरु मान दिए जवानों को नविवानों को जो है वो सावर कर बड़ा प्रभावित करते थे और दूसरी बात ये थी कि जिन लोगों के मन में एक एक वर्ग इस देश में हमेशा से ये रहा है जो उस हिंदू राष्टर की कल्पना करता है जहां किसी और को जगह नहीं है ऐसा मानने वाले कई युवा थे गोड से ऐसे उनसे प्रभावित हुए थे कि हाँ ये धरती जो है ये धरती तो महज और पक्के तोर पे एक हिंदू राष्टरवादी के लिए ही बनी हुई भारत मा है और इसमें किसी और का रहना अगर वो हिंदू नहीं है तो वो नहीं रह सकता इस इस से ज्यादा प्रभाव जो है वो हुआ था उस वक्त देश में महत्मा गांधी का जादू था लाखों लोग गांधी के आहिंसा और सत्या ग्रह से जोड रहे थे कहते हैं गोड से भी कुछ समय के लिए इसका हिस्सा बना चुआ छुआ छुट के खिलाफ काम किय लेकिन 20 साल के गोड से को ज्यादा प्रभावित वो विचार करते थे जो हिंदुत्व की बात करते थे जैसे राष्टिय स्वयम सिवक संग 1948 में कोड में बयान देते हुए गोड से ने खुद कहा कि वो RSS से जुड़ा था सन 1932 में डॉक्टर हैट गिवार के भाष्ण से प्रभावित होकर मैं स्वयम सेवक के तौर पर संग से जुड़ गया कुछ सालों तक महरास्ट में मैंने उसके बौतिक कारेकरमों में हिस्सा लिया कुछ समय तक हिंदूों के उत्थान से जुड़े काम करने के बाद मुझे लगा कि मुझे हिंदूों के नाय संगत अधिकारों की रक्षा के लिए देश की राजनीतिक गदिवीतियों का हिस्सा बना जाएगा इसलिए मैंने संग को छोड़कर हिंदू महासभा से जुड़ गया गोडसे और RSS के रिष्टे को लेकर हमेशा सवाल उतते हैं RSS गोडसे से अपने संबंधों को नकारता रहा गोडसे ने मैं अपनी बयान में यही कहा कि गांधी की हत्या के वक्त RSS से उसका कोई रिष्टा नहीं था लेकिन गोपाल गोडसे नाथूराम गोडसे के छोटे भाई ने जेल से रहा हुने के कई साल बाद फ्रन्ट लाइन मैगजीन को दिये इंटेव्यू में कहा कि नाथूराम गोडसे ने RSS कभी नहीं छोड़ा था नाथूराम RSS में बौद्ध कारवाह बन गए थे उन्होंने अपने बायान में RSS छोड़ने की बाद इसलिए कही क्योंकि गांधी की हत्या के बाद गोलवरकर और RSS के लिए परिशानिया बढ़ गई थी लेकिन उन्होंने RSS छोड़ी नहीं थी जब शुरू में जितना वे काम करते थे उतना समय वो नहीं दे पाए संग को लेकिन उन्होंने ट्याक पत्र नहीं दिया था संग कर तो वो संग के प्रतिद्नित सयंसक थे ही और हिंदू महासभा में ऐसे सयक्रों लोग थे जो संग से अपनी कलपना के अंसवार संग से काम करने के अपिक्षा कर रहे थे लेकिन संग अपनी एजिंडिक आधार पर काम कर रहा था इसने गोटसे और संग का संबंध 1932 के बाद नहीं रहा 1932 में हिंदू महासभा ने हैदराबाद के निजाम और रजाकारों के खिलाफ मार्च निकालने की खोशना की थी तब गोटसे ने इस मार्च के पहले जद्वे का निद्वत्रत किया इसी दोरान उसे गिरफतार कर लिया गया और एक साल के लिए जेल भीज दिया गया इस वक्त सावरकर हिंदू महासभा के अध्यक्ष बन चुके थे और गोटसे उनका कट्टर समर्थक 1949 में हैदराबाद जेल से बाहर आने पर गोटसे, मुसल्मानों और गांधी की हिंदू-मुस्लिम एक्दा की सोच के सिध्धान्द के खिलाफ हो चुका था सावरकर उस वक्त हिंदू महासभा को मजबूत संगठन के तौर पर स्थापत करने में लगे थे मनोहर मलगाओंकर ने अपनी किताब दिमेन हुकिल गांधी में लिखा है कि सावरकर उस वक्त एक ऐसा दल भी बनाना चाहते थे जो उन कामों में लग सके जो एक राजनितिक पार्टी नहीं कर सकती 1942 में गोटसे और आपटे इसी दल का हिस्सा बनी जिसका नाम था हिंदू राष्ट दल 1942 में गांधी ने अंग्रेजों के खिलाफ भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत के जिसके बाद कॉंग्रेसी नेताओं की गरफतारिया होने लगी कॉंग्रेसी नेताओं की गैर मौजूदगी और दूसरे विश्वियूद में बृटिन को समर्थन देने की मुस्लिम लीक की रणनीती ने जिन्ना को मौका दे दिया अंग्रेजों के साथ अच्छे रिष्टे बनाने का मुस्लिम लीक का बड़ता प्रभाव, हिंदु महसभा और उसके नेताओं को पसंद नहीं आ रहा था वो इसके लिए कॉंग्रेस की कमजोर नीतियों को जिम्मेदार मान रहे थे हाल ही में The Economist मैगजीन में छपे एक लीक में लिखा है कि सावरकर ने गांधी की आलोचना करते हुए उन्हें कमजोर और कायर तक कह डाला था सावरकर जी ने गांधी जी की काफी आलोचना किये उनकी राजन दिरिष्टिकोन की आलोचना किये सावरकर जी का कहना था कि किसी भी आदमी को डेश पे प्रयोग करने का कोई अधिकार नहीं है जबकि गंधी बोल देटे कि मेरी अंतरात्मा की आवाज मेंसे बताएगी और मैं उससे चलूँगा तो सावरकर जी का यह मूल्टा विरोद्ता कि आप देश पे प्रयोग नहीं कर सकते तो काफी इनके दोनों के अन्याई भी एक दूसरे के कट्टे विरोदी थे गंधी भादी भी सावरकर के कट्टे विरोदी थे वही गांधी कुछ हिंदू संगठनों को अखरने लगे थे। आखर क्यों? क्या गांधी का ये सोचना गलत था कि हिंदूओं और मुसल्मानों को एक साथ मिलकर अंग्रेजों का मुकाबला करना चाहिए? या गांधी का ये मानना गलत था कि बहु संख्यक होने के नाते हिंदूओं को बड़ा दिल दिखाना चाहिए गोडसे जिस विचारधारा का समर्थक था वो विचारधारा गांधी की इस सोच को मुस्लिम तुष्टी करण का नाम देती थी तो क्या यही विचारधारा गांधी की हत्या की वज़े बनी आखिर गोडसे ने गांधी को क्यो मारा गोडसे ने कोड के सामने दिया अपने बयान में गांधी की हत्या की जो वज़े बताई उनमें प्रमुक थी गांधी का मुसल्मानों की तरफ नरम रवया, बटवारे के लिए गांधी को जम्मेदार मानना और भारत सरकार पर पाकिस्तान को इसके हिस्से के 55 करोड रुपए देने का तबाव बनाना पिछले 50 साल से संग और उनके हत्यारों की विचारधारा है उन्होंने उनकी हत्या को जस्तिफाई करने के लिए जूट का प्रचार पुर्जोर से चलाया है बापू के उपर कई प्रकार के आकशेब डालके उस हत्या को जस्तिफाई करने के उन्होंने भरपूर चेश्टा की जो भी नरने हो रहा था उस सामुहिक नरने हो रहा थह उसमें किसी एक व्यक्तिक को एंगित करना उसके साथ ना इनसाफी होगी चाहिए महात्मा गांडी हो या जबाहरल नहरू हो या सदार पटीर हो स्वतंतरता आंदोलन को हमने सामध्यक्ता किया धारwatch लरा। वैचारिक मतवेद थे लेकिन rapidly से बाहर भीजा जा इस पर मतवेद नहीं था। इस ते ये जो मुद्ब्धे उठे उन मुद्धों की अलग-अलग पर्तिक्रिया हुई उसमें से एक नात्रों गोर्सी की पर्तिक्रिया थी जो गलत थी 1947 वो साल जब देश को आजादी मिली लेकिन आजादी के साथ मिला बटवारे का जक्व दंगों का दर्द मुस्लिम लीग की जिद और अंग्रेजों की चालने 1947 में देश के दो टुकडे कर दी है जाहिर है आजादी की लड़ाई लड़ने वाले नेताओं में कोई भी ये नहीं चाहता था लेकिन गोर्ड से और उसके जैसे तमाम कट्टर हिंदू समर्थकों ने इस बटवारे के लिए गांधी को जिम्मेदार मान लिया एक तरफ आजादी का जश्न और दूसरी तरफ बटवारे की वज़े से हुए दंगों का तर्थ भारत में पंजाब से लेकर दिल्ली और बंगाल तक दंगे पहले हुए थे आजादी के दिन यानी 15 अगस्त 1947 को गांधी दिल्ली से दूर कलकत्ता में उपवास पर थे अगर कांग्रिस बटवारे को सुईकार करना चाहती है तो ऐसा मेरे मृत शरीर पर होगा जब तक मैं जिन्दा हूँ मैं कभी भारत के बटवारे के लिए तयार नहीं हूँगा लेकिन ना गांधी बटवारे को रोक पाए और ना उसके बाद हुए दंगों को एक तरफ देश में दंगे हो रहे थे तो दूसरी तरफ गोटसे आप्टे और उनके बागी साथियों की बेचैनी बढ़ती जा रही थी पूने में हिंदु राश्ट्र अखवार के दफतर में ही गोटसे और उसके साथ ही इकटा होकर योजना ही बनाया करते थे उधर दिल्ली में हालात बिकारते जा रहे थे मांट बेटन से मलाखात के बाद महात्मा गांधी ने उसी शाम अपनी प्राथना सभा में लोगों से दिल्ली में साम लदाइक सौहार्ड बनाने की अपील है उन्होंने कहा जब तक दिल्ली में हालात नहीं सुधरते वो आमरन अंशन पर बैठेंगे पूरे में हिंदो राष्टर के दफ्तर में मौजूद गोट से और आपते को भी गांधी के अंशन के ख़बर में तो शार गांधी के मताबिक उसी दिन उन्होंने अपनी योजना को अंजाम तक पहुँचाने का फैसला कि अब उनको लगा कि ये बहाना मिल गया अब इसको कारण बना के हम ये कह सकते हैं कि ये जो उन्होंने किया ये उपस के कारण हम भृत नाराज हो गये उनको मार दिया ये मंशा था, उसके लिए एक बहाणा उनको मिली गया, उन्होंने तो पहले पन्चगी नहीं और सिवाग नाम में क्यों मारने गये थे बापीकों, तब ही तो कोई बात नहीं थे, अंचन की बात नहीं थे, ना पच्छमन करोड की बात थे, ना बटवारे की बात थे. नाथुराम गोटसे के मन में क्या चल रहा था ये जल्द ही सब को पता चलने वाला था लेकिन एक बात तो साफ थी कि वो अपनी योजना बना चुका था क्योंकि 13 और 14 जनवरी को उसने अपनी दो जीवन भीमा पॉलिसी में से एक में नारायन आप्ते की पत्नी और दूसरी में अपने छोटे भाई गोपाल गोटसे की पत्नी का नाम लिखवा दिया मतलब साफ था कि वो ऐसा कुछ करने वाला था जिसमें खुद गोटसे आप्ते और गोपाल गोटसे की जान को खत्रा था शायद यह हो सकता है क्योंकि वो तो बचने वाले नहीं थे उनको पता था गोटसे ने कोट में दिया अपने बयान में गांधी की हत्या की एक वज़े ये बताई थी कि गांधी ने पाकिस्तान को 55 करोड देने का दबाव बनाया ये बास सही है कि गांधी सरकार के उस फैसले से सहमत नहीं थे लेकिन ये भी सही है कि गांधी के अंशन के दौरान ही भारत सरकार ने पैसे ना देने का अपना फैसला बदला और कैबिनेट ने पाकिस्तान को वो रकम देने का प्रस्ताओ को मनजूर कर लिया। लेकिन गांधी ने खुद कभी इसे अंचन खत्म करने की शर्तों में शामिल नहीं किया। इसलिए सवाल ये भी है कि क्या इस तरह की बातें सिर्फ गांधी की हत्या को सही ठहराने के बहानों के तौर पर कही जा रही थी। पच्पन करोड पाकिस्तान ये सारे बहाने बाद में सोचे गए। जब ये पता गोडसे ने खुरुत्य कर लिया और वो कारवास में थे और ये जानते थे कि अब गोडसे के ऊपर फोकस होगी स्पॉटलाइट तो सावर करने और गोडसे ने मिल के ये पूरी पूरा एक वो चिठा लिखा ताकि आने वाली नस्लों को ये बताया जाया कि गोडसे कितना माहन देशवक्ता, उसने कितना माहन देश भक्ती का काम किया और बापू कितने देश दुरोही थे अगर उनको जिन्दा रहने दिया जाता तो वो देश का कितना बड़ा नुकसान करते हैं ये सब हत्या के बाद सोची गई बाद है हत्या तो करना उनको उनका मकसद पहले से था गोटसे का नाम इसलिए हो गया है कि उसने एक महापुरुस की एक राष्टपिता की हत्या की अन्यत्या गोटसे एक अस्थानी अस्तर का सामाने करज करता था जो वैचारिक रूप से ना परिपकु था ना संगठनात्मक रूप से कैसी हिंदु महासभावें भी किसी उचे पगपर था इसने गोटसे को उस रूप में प्रोजेक्ट करना कि कि किसी वैचारिक सोच के आधार पे काम कर रहा था मैं गलत मानता हूँ वो तातकालिक कारण थे उत्तेजना थी और यह बहकावा था यह कुछ लोगों का यह बहकावा था यह इसके पीछे कोई सोच कोई साजीस कोई विचारधारा काम कर रहा था मैं इसा नहीं मानता हूँ भाइया पूजा के लिए देरी हो रही है पापू को जाने देंगे पापू को जाने देंगे पापू को बापू पापू पापू पापू